सच्चे मित्र। एक जंगल में तीन पंछी रहते थे। वो तीनों पंछी सच्चे मित्र थे। एक दोस्त का लालू और एक दोस्त का कालू और तीसरे का नाम मिट्ठू था। उन तीनों सुख और दुख में हमेशा साथ रहते थे। एक समय की बात है, उस जंगल में एक शिकारी आ गया था। फिर वो शिकारी जंगल में अपना जाल बिछा देता है और वो वहाँ से चला जाता है। उधर लालू अकेले जंगल में घूम रहा था और उसे पता नहीं था कि जंगल में जाल बिछाया हुआ है। फिर वह घूमता घूमता जाता है। फिर जाल पर वह दाने फेंका हुआ देखकर वह जाल पर बैठ जाता है। फिर क्या, वो जाल में फंस जाता है। फिर वह ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है, बचाओ बचाओ, मुझे कोई बचाओ। फिर उसकी पुकार सुनकर कालू और मिट्ठू दोनों दोस्त वहाँ आ पहुँचता है। तभी वहाँ से शिकारी भी आ रहा होता है। फिर कालू मिट्ठू से बोलता है,
कालू भाई कालू भाई, तुम जब तक इस जाल को काटो तब तक मैं शिकारी को यहाँ आने से रोकता हूँ।
फिर मिट्ठू इधर जाल काटने लगता है और कालू अपने पूरे दोस्तों को बुलाकर ले आता है और वो सारे कौए उस शिकारी को ऊपर से चोंच मार मार कर मार मार कर लहूलुहान कर देता है। फिर वह शिकारी वहाँ से भाग जाता है और इधर मिट्ठू जाल को वह काटता रहा। फिर भी वह शिकारी नहीं माना। वह दूसरे रास्तों से वह उस जाल के पास आने को प्रयास किया, लेकिन उन कौओं की नज़र उस शिकारी पर ही थी। फिर वह सारे कौए फिर जाता है और उस शिकारी को मार मार कर मार मार कर फिर से लहूलुहान कर देता है। फिर वह शिकारी वहाँ से दौड़ा दौड़ा भागता है। फिर वह पीछे मुड़कर भी नहीं देखता है। फिर इधर मिट्ठू अपने दोस्त लालू को बचा लेता है। फिर वह तीनों दोस्तों साथ में मिलजुल कर रहने लगता है और हँसी खुशी ज़िंदगी जीने लगता है। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अच्छा लगा हो हमारा वीडियो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।